हेलो फ्रेंड्स दिस वीडियो में आप लोगों को एक पर्टिकुलर डाटा टाइप जो कि सबसे ज़ादा यूज किया जाता है वेबसाइट में या फिर किसी भी चीज में आप देखोगे वह है टेक्स्ट यानि की स्ट्रिंग तो मैं आज आप लोगों को टेक्स्ट और सिंगल कोट में आपको उसके देना परेगा श्रिंग कोवर इसके इंदर आप स्रिंग लिःख सकते हो इस वीवेक एंड इस एद इस अन। इस रिंग तो इस तरीके से आप लोग string वगएरा बना सकते हो और फिर आप इससे print करवा सकते हो dollar x, आप चाहो तो दूसरा variable भी pass कर सकते हो dollar y, ओके, तो चलिए मैं इससे run करता हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पर क्या हुआ अब इससे dollar x and dollar y क्या कल थी हुई undefined variable x, ओके, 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 यह जो x है वो capital case हो गया, क्योंकि PHP case sensitive language है तो यहाँ पर error आ गई, तो आप देख सकते हो this is wake and this is a string, this is wake and this is another string ओके, अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ string concatenation की, string concatenation क्या होता है दो string को एक साथ जोड़ना, ओके, तो अगर मैं echo करू इसे, और मैं dollar x, dollar y करूँ तो आपको result क्या आ रहा था, this is wake and this is string और उसके बाद आ रहा था यह, तो यह भी एक तरह का string concatenation है लेकिन यहाँ पर और भी तरीक है, जो दूसरा तरीक है वो है dot लगाना dot जो है, इसको string concatenation operator कहते हैं क्या कहते हैं, string concatenation concatenation operator और फिर अगर मैं इसे print करूँ तो आपके पास same result आएगा, right लेकिन मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ, this is vivek and this is string उसके बाद कुछ space है और फिर जाकर के दूसरा string हो, तो कैसे करें तो मुझे dollar x dot उसके बाद मुझे concatenate करना परेगा space और फिर मुझे concatenate करना परेगा dollar y को, आराम से देखिए, मैं पहले से print करके दिखाता हूँ, फिर दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हूँ, यहाँ पर space आ गई, आपको विशौस नहीं होता है, तो मैं इक और space यहाँ पर दा देता, और फिर अब देखिए, आपके पास थोड़ा से ज़्यादा space आएगा, अभी देखिए, अभी थोड़ा से ज़्यादा हुआ, तो इस तरह से आप लोगों को अगर space वगएरा वो करना है, तो आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने concatenation किस तरह से किया, वो यह वाला string, अब मुझे इसके साथ concatenate करना है space को, तो dot लगा करके आपको double quotes में, क्योंकि यह एक variable नहीं है, तो आपको double quotes में space देना परेगा, ताकि यह इसके साथ space जा सके, फिर dot लगा करके एक और space मैंने दिया, तो यह एक और space आगया, फिर dot लगा करके मैंने dollar y लिखा और फिर जाकर के हमारे पास यह वाला string आया है, वही अगर मैं इसे हटा दूँ, that is dollar x dot dollar y कर दूँ तो, तो क्या होगा, तो आप देखिएगा, यहाँ पर जो space था, वो कम हो जाएगा हमारा, और यह पूरा चिपक गया है, तो यह था string concatenation, मैं और आपको थोरसा string concatenation करके दिखाता हूँ, ताकि आपको इसमें थोरसा confidence मिले, क्योंकि यह बहुत जादा important चीज है, मैं लिखता हूँ, hello world, और मुझे इसको concatenate करना है, dollar x के साथ, तो मैं dot लिखूँगा, और फिर मैं लिख दूँगा dollar x, मतलब यह जो string है, तो यह basically काम कैसे कर रहा है, यह आपको स उस operator का जो दूसरा operand है, यह एक operand है, मतलब यह एक input है, और यह एक input है, और यह जो dot है, यह एक machine की तरह है, तो यह क्या करेगा, इस वाले part को उठाएगा, और इसके साथ जोड़ देगा, तो चले मैं इसे run करके दिखाता हूँ, और आपके पास आएगा hello world, और फिर this is vivek and this is string एक ही साथ आया, पर मुझे space चाहिए फिर से, तो देखे, hello world के बाद आपको space चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, hello world के बाद dot जो लगा हुआ है, उसके बाद आपको double quotes लगाने पड़ेगा, और उसमें बीच में space देना पड़ेगा, ताकि space आ सके, और अगर म अभी तो हमारे पास error आजाएगा, error आजाएगा, क्योंकि ये जो double quotes है, मैंने इसको इसके साथ concatenate नहीं किया, तो concatenate करने के लिए क्या करना है, dot लगाना है, और अब हमारा concatenate हो गया है, और आप देखिए, hello world, this is way के बाद space है, right, तो इस तरह से आप लोग concatenate बाद कर स सकते हो, okay, अब जो यहाँ पर important चीज़ है, वो यह है कि अगर मैं एक variable बनाऊ, dollar, dollar, z equal to five, six, और मुझे इसे echo के अंदर print करवाने है, तो मैं कैसे करवाँगा, मैं hello world के साथ ही से print करना चाहता हूँ, तो मैं लिख दूँगा, hello world, okay, और फिर मैं dot लगा दूँगा, dollar x, तो क hello world 5 आजाएगा, क्या हो गया, okay, मैंने z को वो करना था, तो देखे, hello world 5 आजाएगा, आजा भाई, hello world 6 आजाएगा, क्यों, क्योंकि z की value 6 है, लेकिन मैं चाहता हूँ यह इसके अंदर जाए, तो कोई दिकत नहीं है, आप इसके अंदर लिख दो, okay, और चली मैं से आपको print करके दिखाता हूँ, तो देखे, hello world 6, लेकिन अब जो 6 है, वो space के साथ है, क्यों, क्योंकि अब ये एक variable की तरह है, ओके, आप इसको concatenate नहीं कर रहे हो, जब concatenate कर रहे हो, तो ये एक string में convert हो जा रहा है, पर ये by default क्या है, by default ये एक number है, तो यहाँ पर number print हो गया, लेकि कि जो single quotes होता है, उसके अंदर जो भी चीज है, वो as it is जाकर के print हो जाता है, मतलब इसके अंदर अगर आपने ये डाला है, तो ये as it is जाकर के यहाँ पर print हो जाएगा, लेकिन जो double quotes होता है, वो क्या करता है, वो सबसे पहले चेक करता है, कि क्या मेरे अंदर को variable है, उसे क को समझता हूँ को देखे एक को चीज में पर जाता है वो उसे प्रिंट कर देता है पर अभी आप इसे क्या दे रहे हो हेलो वर्ल्ट और उसके अंदर डॉलर ज़यर अंध्य ज़र्द मतलब आप इसे एक एक्सप्रेशन दे रहे हैं और इसका वैल्यू कै रह तो चलिए मैं हब दिखाता हूँ मैं क्या कर तो दॉल्ड हैं डेवल कोट्स की जगह पे सिंगल कोट्स जाल दूं और फिर में अगर इसे प्रिंट कर वाऊं तो अब देखेगा सेम रिजल्ट आया तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि यह एको की प्रावलम नहीं है यह इस टीटमेंट की प्रावलम है अगर वो सिंगल कोट्स में होता है तो वो एक इसके अंदर जो भी चीज है वो एक constant value माना जाता है, क्या माना जाता है वो एक constant value माना जाता है मैं लिखता हूँ यहाँ पर if if it is inside single quotes single quotes it is considered considered a constant value that is literal मतलब हम लोग उसे जैसे उसके अंदर है वैसा ही मानते है literal लेकिन अगर वो double quotes के अंदर है if it is under double quotes double quotes it is an expression क्या है अराम से देखिए तो मैंने क्या बोला मैंने बोला कि यह दिक्कत echo की नहीं है echo को तो आप जो भी यहाँ पर दोगे वो as it is print करवा देगा यह दिक्कत है single quotes and double quotes की यह करता क्या है अगर आप single quotes में दे रहे हो तो जो भी चीज single quotes के अंदर है वो उसे constant value मान लेता है जैसा कि आप लोगों ने इसके अंदर जो भी चीज़ दिया है यह एक single यह value माना गया ना this is wake and this is string उसी तरीके से hello world dollar z यह value माना गया right लेकिन अगर जब आप इसे double quotes के अंदर देते हो तो इसे एक expression माना जाता है किसे इसके अंदर के value को तो अगर यह expression है तो इसका कोई value आना चाहिए तो value के आएगा hello world और dollar z की जगा पे जो dollar z का value है that is 6 यानि कि hello world 6 आजाएगा तो आप समझ प्यार्ण होगे कि single quotes and double quotes में क्या difference है तो कभी भी कभी भी अगर आपको dollar वगेरा या फिर dollar x dollar y वगेरा प्रिंट करवाना है तो आप लोग उसे single quotes में दीजिएगा क्यों क्योंकि double quotes में अगर आप उसे दीजिएगा तो वो समझेगा कि यह एक value है जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको देखे अंडिफाइंड वैरियेवल z y y क्यों क्योंकि हम लोग ने इसे double quotes के अंडर डाला double quotes के अंडर क्या डाला dollar z y y लेकिन dollar z y y नाम का तो कोई variable ही नहीं है तो हमारे पास error आजाएगा लेकिन मैं चाहता हूँ कि hello world dollar z y y print हो तो अगर मैं चाहता हूँ यह as it is print हो तो मुझे single quotes में डालना पड़ेगा क्योंकि वो मेरी गलती है और अगर मैं अभी print करूंगा तो आप देखेगा hello world dollar z y y तो आप समझ रहे होंगा आपको समझ में आयोगा क्योंकि जिस feeling से मैं बोल रहा हूँ आपको उस तरह से समझना पड़ेगा तब ही जाकर करके आपका यह सब जो concept है वो clear हो पाएगा तो यह था difference between single quotes and double quotes okay so that's all for this video this is Wake signing off